Hello students, welcome to ATP star Kota. कैसे हो बच्चों, कैसी चल रही है आपकी JEE 2022 की तैयारी? जो बच्चों आपका jee main और जेई एडवांस का एग्जाम पोस्टपोन हुआ था, तो क्या उस पोस्टपोनमेंट का फायदा तुम उठा पा रहे हो? मेरे को पता है कि आप में से बहुत सारे बच्चे जो इस पोस्टपोनमेंट का फायदा नहीं उठा रहे हैं, वो अभी भी अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं प्लानिंग में कि कैसे करें, jee main की करें या जेई एडवांस की करें, दोनों को एक साथ कैसे बैलेंस करें। ऐसे बहुत सारे सवालों में ही उनका पूरा दिन जो वो निकल जाता है। तो अगर आप भी उनमें से एक हो तो नीचे बच्चों कॉमेंट सेक्शन में आपको जरूर जरूर बताना है। अब आगे की आपकी प्लानिंग क्या रहने वाली है, कैसे बच्चों जो आपने अभी तक टाइम वेस्ट किया है उसे कवर अप करके कैसे आप jee main के फर्स्ट अटेम्प्ट में बहुत अच्छा कर सकते हो और जेई एडवांस के एग्जाम में भी बहुत अच्छा कर सकते हो। तो यार देखो बच्चों, जैसा कि आपको पता है कि jee main का जो फर्स्ट अटेम्प्ट है उसमें लगभग आप ऐसा मान सकते हो कि 50 डेज का टाइम जो वो आपके पास है अप्रोक्सीमेट, और जो जेई एडवांस का एग्जाम है उसके लिए आपके पास में लगभग 4 महीने का टाइम है। तो यार ये टाइम जो आपको पोस्टपोनमेंट का फायदा मिला है उसमें काफी बच्चे जो आपसे बहुत आगे निकल जाएंगे। चाहे आपकी तैयारी पहले अच्छी चल रही हो, लेकिन अगर बच्चों इस टाइम में अगर आप ढीले पड़ जाओगे, अगर इस टाइम में आपको लगने लग जाएगा कि यार मैंने तो सब कुछ पढ़ रखा है, अब मैं क्या पढ़ूं, मेरे लिए तो कुछ बचा ही नहीं है। बहुत सारे बच्चों को ऐसी चीजें जो जरूर लगती है, क्योंकि गलतफहमियां जो है वो तो इंसान को होती ही होती है। उनको लगता है कि यार मैं तो 4 बार रिवीजन कर चुका हूं, लेकिन अगेन वही जब मॉक टेस्ट देते हैं तो वहां पे रिजल्ट नहीं दिखता। तो इसको बच्चों कैसे कवर अप करना है, इस टाइम पे काफी सारे सवाल जो है वो आपके हो सकते हैं। क्या क्या भी इस टाइम पे आपके बच्चों कंफ्यूजन हो सकते हैं। पहला कंफ्यूजन उन बच्चों को हो सकता है जिन्होंने सिलेबस ऑलरेडी अपना कंप्लीट किया हुआ है, अब उनको ये लग रहा है कि सर अब मैं क्या पूरा का पूरा जेई एडवांस पे फोकस करूं। अगर मैं जेई एडवांस पे फोकस करूंगा तो कहीं ऐसा तो नहीं कि जो jee main का मेरा अटेम्प्ट है वही पिछड़ जाए अच्छे से, वहां पे मैं अच्छी परसेंटाइल जो वो नहीं लेके आ पाऊं। अगला बच्चों जो यहाँ पे आपके पास में कंफ्यूजन हो सकता है वो हो सकता है कि सर सेल्फ स्टडी जो है वो मैं कर रहा हूं तो वो क्या सही रहेगा। तो यहाँ पे बच्चों सेल्फ स्टडी से जो बड़ी प्रॉब्लम आती है वो आती है कि कहां से स्टार्ट करूं, किससे स्टार्ट करूं, कौन सा सब्जेक्ट पहले पकड़ूं, कौन सा चैप्टर पहले पकड़ूं, यानी कि प्रॉपर रिवीजन जो है वो कैसे करूं। ये बच्चों एक सेकंड टाइप की प्रॉब्लम है जो कि आप फेस जो वो कर रहे होंगे। थर्ड टाइप के बच्चों है कि आपके डाउट्स जो वो इस टाइम पे सोल्व नहीं हो रहे होंगे, क्योंकि हो सकता है कि आप जहां पे भी पहले पढ़ रहे हो वो सब आपके खत्म हो चुके हैं, अब सिर्फ लेक्चर्स आपके बचे, हो सकता है डाउट सोल्विंग जो वो आपकी प्रॉपरली नहीं हो पा रही हो। अगली चीज आती है बच्चों की आपको इस टाइम पे एक राइट डायरेक्शन में गाइडेंस मिलना बहुत जरूरी है। एक बच्चों जब तक, क्योंकि आपको एक सही पाथ, सही रास्ता आपको नहीं दिखेगा तब तक आपको पता ही नहीं चलेगा कि कहां से स्टार्ट करके आपको जाना कहां तक है।
अगली चीज होती है कि स्टडी मटेरियल अपने पास में, क्योंकि मार्केट में इतना सारा स्टडी मटेरियल रहता है, हम कभी ये सोल्व करते हैं कभी वो सोल्व करते हैं, एग्जैक्टली हमें पता नहीं लग पाता कि क्या बच्चों हमें सोल्व करनी है। तो इसका मतलब अच्छा सर समस्याएं तो आपने हमें बहुत सारी गिनवा दी और हमें भी इनमें से कुछ समस्याओं के बारे में तो पता था कि ये ये प्रॉब्लम्स जो वो चल रही हैं, लेकिन अब इन प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन क्या है, ये है बच्चों सबसे इंपॉर्टेंट चीज। तो यार देखो ये जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं सारी प्रॉब्लम्स का आपका जो सॉल्यूशन है वो आपके लिए हम लोग लेके आए हैं। ATP STAR का बच्चों RBC Exclusive batch जो उसका फेज टू, फेज टू जो है वो बच्चों उसकी क्लासेस स्टार्ट होने वाली है सेकेंड ऑफ मई से। इस बैच में जो जो भी मैंने आपको प्रॉब्लम्स बताई, जैसे jee main और जेई एडवांस को कैसे साथ लेके चले, क्योंकि बच्चों ऐसा नहीं हम कर सकते कि jee main के फर्स्ट अटेम्प्ट तक हम सिर्फ और सिर्फ jee main पे फोकस करें, उसके बाद सोचे कि जेई एडवांस पे करेंगे। नहीं बच्चों, jee main और जेई एडवांस की जो तैयारी है उसको आपको अभी से साथ में लेते हुए चलना है। एक्चुअली उसको साथ में लेते हुए चलने का देखो तरीका क्या होता है कि jee main तो अपने को किसी चैप्टर को करना ही करना है, अब उसी चैप्टर की कुछ जेई एडवांस लेवल की जो प्रॉब्लम्स है उनकी भी अपने को प्रैक्टिस जो वो अभी से करते हुए चलना है, ताकि jee main होने के बाद में अपने को ऐसा ना लगे कि यार जेई एडवांस की तो मेरे को जीरो से स्टार्टिंग करनी है। इसके साथ ही साथ में jee main का जो फर्स्ट अटेम्प्ट होगा इससे पहले सिलेबस भी आपका कंप्लीट होना चाहिए। तो इन दोनों ही चीजों का ध्यान जो बच्चों आपका इस पर्टिकुलर बैच में रखा जाएगा, यानी फर्स्ट अटेम्प्ट तक आपका jee main का भी पूरा सिलेबस जो है वो कंप्लीट करवाया जाएगा और जेई एडवांस का जो टच है वो भी आपको दिया जाएगा। फर्स्ट अटेम्प्ट के बाद में सिर्फ और सिर्फ प्योरली जो बच्चों जेई एडवांस में फोकस करते हुए हम इसमें चलने वाले हैं। अगली जो चीज मैंने आपको बताई थी कि इसमें प्रॉब्लम होती है कि गाइडेंस नहीं मिल पाती, तो इस बच्चों इस पर्टिकुलर बैच में डायरेक्टली विनीत सर जो है वो आपको गाइड करने वाले हैं। जो भी आपका अभी स्कोर चल रहा है, जहां पे भी आप अभी स्टैंड कर रहे हो, उसके बेसिस पे विनीत सर खुद आपको पर्सनली गाइड करने वाले हैं। ATP STAR की पूरी फैकल्टी टीम जो वो आपको गाइड करने वाली है कि किस तरीके से आप अपना स्कोर जो है उसको इंप्रूव कर सकते हो। तो यार इस बैच की जो ये आपके पास में फेज टू है, इसकी ड्यूरेशन तो वैसे जेई एडवांस तक ही रहने वाला है। आप देख सकते हो काफी लंबा टाइम है, चार महीने के आसपास का पीरियड है। तो तब तक बच्चों आपको इस पूरे बैच में अच्छे से मेहनत जो है वो लगातार करवाई जाएगी। तो अगेन, और ये जो मेंटरशिप या जो गाइडेंस दिया जाएगा वो कैसे बच्चों दिया जाएगा, तो यार ATP STAR में एक यही सबसे बड़ी जो खास बात है वो यही है कि यहाँ पे जो मेंटरशिप और गाइडेंस वो हवा में नहीं दिया जाता, वो बच्चों यहाँ पे एक गारंटीड इंप्रूवमेंट प्लान जो वो किसके बेसिस पे दिया जाता है, mentor and monitoring and mentorship के बेसिस पे बच्चों आपको जीआईपी जो हो, जीआईपी का मतलब क्या है, गारंटीड इंप्रूवमेंट प्लान, तो वो इसी के बेसिस पे दिया जाता है। यानी आपका पूरा का पूरा जो लेखा जोखा वो पहले हम लेंगे, आपसे एग्जैक्ट सारी चीजें पूछेंगे, भाई अभी तू कहाँ पे स्टैंड कर रहा है, अभी तेरा क्या चल रहा है, क्या वीक है, क्या स्ट्रोंग है, और उसी के बेसिस पे बच्चों आपके लिए पूरा का पूरा प्लान जो वो रेडी किया जाएगा, आपको बताया जाएगा कि ये चीजें बेटा तेरे को इंप्रूवमेंट के लिए करनी है। तो अगर आप उन सारी बातों को अच्छे से फॉलो करते हो तो बच्चों मान के चलिए कि आपको अपना स्कोर इंप्रूव करने से कोई नहीं रोक सकता। अगली चीज डाउट सॉल्विंग की फैसिलिटी जो मैंने बताया था कि एक बड़ी प्रॉब्लम रहती है, वो भी प्रॉब्लम बच्चों आपकी इसी बैच के थ्रू सोल्व होने वाली है। इसमें कंप्लीटली आपको प्रॉब्लम डाउट सॉल्विंग जो भी मटेरियल ATP STAR का, उससे आप कभी भी बच्चों पूछ सकते हो, आपके लिए पूरे दिन में ये सर्विसेज जो वो लगातार अवेलेबल रहती हैं, यानी कि डाउट काउंटर्स जो है वो आपको अवेलेबल होने वाले हैं। जो स्टूडेंट कोटा में आके हमसे पढ़ेंगे उनके लिए यहाँ पे ऑफलाइन डाउट काउंटर रहेंगे, जो ऑनलाइन पढ़ेंगे उनके लिए भी बच्चों डाउट काउंटर जो है उनकी फैसिलिटी अवेलेबल होने वाली है। एंड अगेन बच्चों मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप कोटा क्लासरूम में आके हमसे पढ़े, क्योंकि कोटा की यार बच्चों फील ही अलग है। जो बच्चे ऑलरेडी RBC Exclusive में पढ़ रहे हैं वो भी नीचे कमेंट सेक्शन में अपना एक्सपीरियंस जो है वो बच्चों के साथ में शेयर कर सकते हैं, ताकि दूसरे जो बच्चे हैं वो भी बच्चों इस बैच का फायदा उठा सके। अगली चीज है बच्चों मॉक टेस्ट जो वो तो यहाँ पे आपको क्लियरली दिख ही रहा है कि वो तो इसमें होने ही होने वाले हैं, यानी कि ये बच्चों RBC Exclusive Phase-2 batch जो है वो कंप्लीटली आपके लिए गेम चेंजिंग प्लान होने वाला है। वन स्टॉप सॉल्यूशन आपकी सारी प्रॉब्लम्स के लिए बच्चों ये बैच होने वाला है। इसकी फी के बारे में मैं आपको बता देता हूं कि यहाँ पे और बच्चों जो भी आपको स्पेशल फी दिख रही है ये फर्स्ट 20 स्टूडेंट्स के लिए है। तो यार बिना ज्यादा लेट करे जल्द से जल्द अभी इसके, क्योंकि रजिस्ट्रेशन जो स्टार्ट है तो जल्द से जल्द आप इसमें रजिस्टर या एनरोल कर सकते हैं और कोटा की टिकट बच्चों कटवा सकते हैं, क्योंकि 2 तारीख से आपका ये बैच जो स्टार्ट हो जाएगा। इससे रिलेटेड अगर आपको कोई भी और भी जानकारी लेनी है, कोई भी और भी आपकी क्वेरी है तो आप इस नंबर पे बच्चों कॉल कर सकते हो या फिर इस नंबर पे व्हाट्सएप जो है वो भी आप कर सकते हो, ठीक है। तो डायरेक्टली इस बैच में एनरोल करने के लिए भी मैंने बच्चों डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है, वहां से भी आप इसमें एनरोल कर सकते हो। और एनरोल करने के बाद में आपको अपना दिमाग लगाने की बच्चों कुछ जरूरत नहीं है, सारी की सारी प्लानिंग आपको बताई जाएगी, जेईई मेन के लिए क्या करना है, एडवांस के लिए क्या करना है, मटेरियल क्या करना है, यानी कि सारी की सारी जिम्मेदारी बच्चों हम पे आप छोड़ दीजिए, हम आपका सिलेक्शन जो वो यहां से करवाने वाले हैं। Okay students, best of luck.